हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक बार पुनः मध्यप्रदेश के पुनर्गठन की चर्चा करने वाले हैं। तो हमने पिछले लेक्चर में क्या जाना था, हमने कुछ साक्ष्यों के माध्यम से यह प्रमाणित किया था कि हाँ, यहाँ पर कोई स्थान होगा जो मध्य जो मध्यप्रदेश की स्थिति को दर्शाता है। हमने कुछ साक्ष्यों को देखा था जिससे हाँ कोई स्थान, कोई ना कोई स्थान तो था, ये हमने देखा था, पर हमें एक्यूरेट मध्यप्रदेश नहीं प्राप्त हो पाया था। और हमने क्या जाना था, पहले कुछ मानव के साक्ष्य देखे हमने, फिर उनके निवास स्थल के, फिर क्या बोलते कि उन्होंने कैसे कृषि किया, पशुपालन, और फिर ग्राम, जनपद, महाजनपद, फिर राजाओं को देखा, फिर अंग्रेजों का आगमन हुआ। तो अब देखो, जो मध्यप्रदेश का स्थान था, क्षेत्र था, उस पर कुछ राजाओं का अधिकार था। फिर अंग्रेजों का आगमन होने के पश्चात अंग्रेजों ने भी क्या किया, कुछ पर, कुछ क्षेत्र पर अधिकार कर लिए जो मध्यप्रदेश की स्थिति में था, मतलब मध्यप्रदेश के क्षेत्र में था। अब देखिए, जो दे, देशी रियासतें थी, जो राजाओं के अधीन क्षेत्र था उन्हें देशी रियासतें कहते थे, और जो अंग्रेजों के अधीन क्षेत्र था उन्हें क्या कहते थे, ब्रिटिश प्रांत। तो अब देखिए, मैप के माध्यम से जानते हैं। अब देखिए, जो रेड कलर में लिखा हुआ है ये ब्रिटिश प्रांत को दर्शाया गया, और जो ब्लू कलर में लिखे हुए हैं ये सब क्या है, देसी रियासतें। यह समझ गए। अब हमने पिछले पिछले लेक्चर में ये जाना था अंग्रेजों का आगमन हो गया, और पिछला लेक्चर कहाँ था हमारा, प्राचीन काल से लेके ब्रिटिश के आगमन और ब्रिटिश ने जब अधिकार करना प्रारंभ कर दिए ब्रिटिश काल तक, मतलब अब ब्रिटिश काल से हम आज़ादी के पूर्व तक पढ़ेंगे। तो आज़ादी के पूर्व तक अब देखिए कैसे उन्नीस सौ सैंतालीस तक कि मध्यप्रदेश के क्षेत्र में कौन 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 से राजाओं के अधीन था और कौन सा ब्रिटिश के अधीन था, यह हमको जानने को मिलेगा। मध्यप्रदेश का अस्तित्व अभी भी नहीं आएगा, मतलब अभी भी हम मध्यप्रदेश राज्य का गठन या निर्माण नहीं होगा, बस उसकी स्थिति जानेंगे कि हम वहाँ पर कौन कौन सी रियासतें थी और कौन कौन से प्रांत थे। अब देखो, हमने पिछली बार क्या पढ़ा था कि मध्यप्रदेश में वो जो अंग्रेज थे, अंग्रेजों ने क्या करा, रघुजी तृतीय की मृत्यु के पश्चात लाभ उठाया और क्या करा, नागपुर पर अधिकार कर लिया। कब, 11 दिसंबर अठारह सौ तिरपन में नागपुर पर अधिकार कर लिया। ये नागपुर वाले क्षेत्र पर अधिकार करने के पश्चात उन्होंने क्या करा, अठारह सौ चौवन में मध्यप्रदेश के दक्षिणी और पूर्वी, दक्षिण पूर्वी भाग पर भी अधिकार कर लिया। अब दक्षिण पूर्वी भाग पर अधिकार कर लिया, उसके बाद उन्होंने क्या करा, अब यह भाग उनके अंडर में था। अब ब्रिटिश ने क्या किया, ब्रिटिश सरों ने, उन्होंने यह किया कि 2 नवंबर 1861 को एक प्रांत बनाया जिसे मध्य प्रांत नाम दिया या central province कहा गया। ये इस क्षेत्र में central province या मध्य प्रांत का गठन किया। अब उसके पश्चात उन्होंने क्या करा, हैदराबाद से एक क्षेत्र लिया जिसका नाम क्या था, barar. उसको 24 अक्टूबर 1936 को central province से मिला दिया। यह हैदराबाद है, यहाँ पे barar, इस barar को central province से मिला दिया गया, मिला दिया गया। तो इसका पूरा नाम क्या बन जाता है, central province एंड barar. और यही मध्यप्रदेश के नाम से मध्य मध्यप्रदेश की स्थिति को यही दर्शाता था। और इसका केंद्र क्या था, नागपुर, जो मध्य, पूर्व मध्यप्रदेश की राजधानी मानी जाती है। तो यह central province है, ये पूरा एंड barar जो कि किसके अधीन था, ब्रिटिश के, और उसके आजू बाजू जो रियासतें थी देसी, जो राजाओं के अधीन थी। अब देखिए हमने ये देख लिया, यह मध्यप्रदेश की स्थिति को बताता था आज़ादी से पूर्व यह स्थिति थी, और उनके इसके जो स्पर्श करने वाली रियासतें थी उनके बारे में भी कुछ जानकारी ले लेते हैं। जैसे अब जो हमारा central province एंड barar था, इसके पूर्व में कौन कौन सी रियासतें आती थी, जैसे बघेलखंड, chattisgarh की कुछ रियासतें और दंडकारण्य, यह पूर्व में थी। अब उत्तर में देखें, उत्तर में क्या था, विंध्य प्रदेश था। और अगर पश्चिम में बात करें तो भोपाल था, भोपाल स्वतंत्र राष्ट्र था, और मध्य भारत था। इस तरह हमारा central province या इसे मध्यप्रदेश भी माना जाता था, मुख्यतः इसी भाग को मध्यप्रदेश माना जाता था कि जो स्पर्श करने वाली रियासतों को हमने जान लिया। अब जैसे सिंधिया का क्षेत्र इधर तक भी था, कुछ विंध्य प्रदेश तक भी। तो इस तरह होलकर, इंदौर में होलकरों का राज, मतलब राज, राज करते थे होलकर लोग। तो इस तरह क्या हुआ, पूरा हमने जाना कि जो मध्यप्रदेश की स्थिति थी स्वतंत्रता के पूर्व में, उसमें किस किस का शासन था। जैसे ब्रिटिश प्रांत के अंतर्गत इतना मध्यप्रदेश का क्षेत्र आता था और देसी रियासतों के अंतर्गत इतना क्षेत्र आता था। तो इस तरह हमने जान लिया कि ब्रिटिश काल से स्वतंत्रता के पूर्व तक मध्यप्रदेश का कोई अस्तित्व नहीं था, लेकिन जो उसकी अभी वर्तमान में स्थिति है वहाँ पर कौन से ब्रिटिश प्रांत थे और कौन सी देसी रियासतें थीं, यह जानकारी हमने इस लेक्चर से पाई। अब अगले लेक्चर में मिलेंगे हम आज़ादी के बाद 1947 के बाद क्या होता है वह देखेंगे। जैसे पूरे देश को उन्नीस, हमको आज़ादी मिलने के बाद पूरे देश को पार्ट ए, बी, सी और डी में बांट दिया गया था, और डी के अंतर्गत केंद्र शासित प्रदेश आते थे जैसे अंडमान निकोबार। अब इस तरह बांट दिया गया था पूरे भारत को। तो अब मध्यप्रदेश का यह भाग पूरा यही रहेगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन अब ये इसका कुछ भाग ए पार्ट का हिस्सा बन गया, कुछ भाग बी पार्ट का हिस्सा बन गया और कुछ भाग सी पार्ट का तो इस तरह मध्यप्रदेश का वितरण हो जाता है पार्ट ए बी सी में। तो यहाँ हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कि किस तरह वह वितरण हुआ था। बस इसका नक्शा कोई चेंज नहीं होगा, बस यह पार्ट में जाएगा, क्योंकि चार पार्ट में बांटा गया था पूरा देश, तो चौथा पार्ट तो अंडमान निकोबार है, तो वह इसमें मिलेगा नहीं। मतलब क्या मिलेंगे, ए बी सी, यह तीनों पार्ट मिलेंगे। तो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे वह किस प्रकार थे। धन्यवाद।